यूपी एटियस की बढ़ेगी ताकत खाकर हत्यारों से लेस होगी उत्तर प्रदेश की कानून वेवस्था दुरूस्त करने के लिए योगी सरकार हर जतन कर रही है एक तरफ जहां अपराधियों से निपटने के लिए यूपी पुलिस को फ्री हैंड कर दिया गया है तो भही अब यूपी एटियस को भी अत्याधुनिक हत्यारों से लेस कर दिया गया है जानी अब वी वी आईपी और सम्वेदन शील जगाओं के सुरक्षा और ज्यादा मुस्तेदी से हो सकेगी यूपी एटियस को जिस तरह से ताकत मिल रही है उसे देखकर अपराधियों के होश उड़ गए है जी हाँ, आतंकियों से लोहा लेने वाले यूपी एटियस के कमांडोस को बेहत अत्याधुनिक हत्यार, उपकरण और एक्सेसिरीज मोहिया कराने के लिए कंपनियों से EOIE यानि एक्स्प्रेशन ओफ इंट्रेस्ट मांग अगया है जानकारी मिल रही है कि 30 जून तक इस काम की सभी फर्मालिटीज पूरी हो जाएंगी और फिर जल्द ही यूपी एटियस को ये हत्यार मिलेंगे आपके लिए अब ये जानना भी जरूरी है कि कौन कौन से हत्यार यूपी एटियस को मिलने जा रही है UPATS को मिलेंगे ये हत्यार आपको बता दे जिस सी थू बॉल राडार को खरीदने की तयारी UPATS कर रही है उससे आतंकियों का कमांडों की नजरों से बचना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन होगा UPATS इन हत्यारों के साथ-साथ ऐसे वहनों को भी खरीदने की तयारी में हैं जो अचानक हमला होने पर अंदर बैठे कमांडों को सुरक्षित रख सकेगी फिर चाहे हमला गोलियों से हुआ हो या फिर हैंड ग्रिनिट से इसके साथ-साथ ऐसे वहनों में जवाबी फाइरिंग के लिए साथ गन पोर्ट्स भी होंगे क्या है ATS? UP सरकार ने साल 2007 में आतनवादी घटनाओं से निपटने के लिए ATS यानि Anti-Terrorism Squire का गठन किया था ATS UP पुलिस की एक स्पेशल लिकाई है UP ATS अपने कड़क कारवाई के लिए जानी जाती है बैरहाल UP ATS काफी वक्त से आक्टिव है अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए और स्पेशल तरीके से घटनाओं को अन्जाम देने के लिए जानी जाती है योगी की इस स्पेशल और खतरनाक फोर्स के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जबूर बताए